बुनियाद केंद्र उद्देशय से भटका, व्रिध्ध जन्व दिव्यांग हो रहे सुवेधा सेवंचित तेघडा से बोलता बिहार न्यूज मीडिया समबाददाता अशोक कुमार ठाकुर की कास्ट रिपोर्ट तेघडा, बेगु सराय, प्रखंड मुख्याले तेघडा के परिसर में करीम दो करोर रुपे की लागत से बना अनुमंदलिया बुनियाद केंद्र अपने मुख्य उद्देशय से भटक गया है बुनियाद केंद्र पर साथ से अधेकुम्र के बृध्ध जनों और महिलाओं तथा दिव्यांग जनों का फिजियो थेरपी, बोलनी में असमर्थ बच्चों के लिए स्पीच थेरपी, नेत जांच, इलाज, मांसिक रूप से परेशान लोगों की काउंसलिंग, नियमित र इन सुविधाओं से लगातार वंचित हो रही ही, इसके लिए दिव्यांगों को निजी क्लीनिक का सहारा लेना पड़ रहा है, जहां उनका जमकर दोहन और शोशन होता है, लोगों की माने तो पहले जरूरत के मुताबिक केंद्र में फिजियो थेरपी की जाती थी लेकिन क है महीने से केवल एक दिन यहां ट्रीक्मेंट तो नहीं मात्र परामर्श दिया जाता है, जिसकी वजह से दिव्यांगों को पिजयो थेरपी के लिए निजी क्लीनिक का सहारा लेना पड़ रहा है, इससे साफ जाहिर होता है कि सरकार के इस समाज कल्यान विभाग द्वारा प्रखंड मुख्याले में स्थापित बुनियाद केंद्र की बुनियाद खुद खोखली साबित हो रहा है, इस पर न तो सरकार का ध्यान है और ना ही स्थानिय प्रशासनिक अधिकारियों का विधित हो की व्रिध्धजन, दिव्यांग, विध्वा, नीह, शक्त लोगों को बहतर्व सहज शिकित्सा के साथ कृत्र मांगोग लब्ध कराने के उद्देशय से स्थापित बुनियाद केंद्र में मात्र एक कर्मी वाक्य श्रवन संयुक्त कुमारी कार्यर थी, बाकी केंद्र प्रबंधक, अकाउंटेंट, काउंसलर, तक्नीशियन, फिजियो थेरपी कृत्र मन्द निर्माता आदी कर्मियों के अभाब में लोगों को इसका समुचित लाब नहीं मिल रहा है इस कारण अब जरूरत मन्द यहां आने से परहेज करने लगे ही यहां तक्नीशियन सहित एक दर्जन कर्मियों का पद स्रिजित है लेकिन सभी विभागियपद खाली पड़े ही इस कारण लोगों को इसका लाब नहीं मिल रहा है बुनियाद केंद्र में तैनात कर्मी ने बताया कि प्रबंधक सहित मनोचिकित सक्के पद रिक्त है मतिहानी बुनियाद केंद्र से सुमवार को नेत्र परीक्षक वेद प्रकाश मिश्र मंगलवार को प्रित्रमांग मिर्माता रविंद्र कुमार इवं फिजियो थेरपी एंजेश कुमार को यहां प्रतिन युक्ती किया गया है जो सप्ता में एक-एक दिन यहां आते ही फलस्वरू केंद्र संचालन की खाना पुरी ही हो रही है बुनियाद केंद्र स्थापना का उद्देश्य व्रिध्धजनों को सामाजिक सुरक्षा पेंशन का लाब दिलाने के लिए मार्कदर्शन देना, वाकव श्रवन संबन्धी जांच्व समाधन, फिजियो थिरपी सेवाएं एवं सहायक उपकरन के लिए मार्कदर्शन एवं वी पी अलधारी को मुफ्तमी श्रवन यंत्र का वित्रन करना है लेकिन अधिकांश पद रिक्त रहने के कारण लोगों को इन सब का लाब नहीं मिल रहा है इसलिए ये साबित होता है कि निम्य स्तर पर जीवन यापन करने वाले विध्वा, दिव्यांग, असहाय एवं व्रिधजनों के हित के लिए चलाए गए ये सरकार की महत्वा कांशी योजना ग्रीन प्रोजेक्ट मात्र फाइलों में सिमट कर अपने लक्षे से भटक चुका है